जय भोलेनाथ, जय शिव शक्ति। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज हम एक वीकली रीडिंग बनाने जा रहे हैं फॉर the Leo sign, यानी कि सिंह राशि के लिए, और देखेंगे आने वाला ये जो हफ्ता है आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। बात करेंगे पहले आपकी लव लाइफ की, फिर बात करेंगे करियर की, and in the end we will pull some cards for guidance. जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, I welcome you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की reading on a very positive note और देखते हैं ये जो हफ्ता है आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। ओके, सो पहले लव लाइफ की बात करते हैं। लियो पीपल, आप बहुत ज़्यादा सिचुएशन में एफर्ट डाल रहे हैं। I think third party की इन्वॉल्वमेंट है आप लोगों के रिलेशनशिप में, ठीक है, और आप उसके साथ भी डील कर रहे हैं। फैमिली हो सकते हैं, फ्रेंड्स हो सकते हैं, काम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, but you are like really putting effort in the situation, मुझे ऐसा लगता है। ऑन द अदर हैंड आपके पर्सन जो है they are like little you know, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि वो सेपरेशन uh, चाहते हैं, अलग होना चाहते हैं, जस्टिस चाहते हैं, न्याय चाहते हैं। आई मे बी हो सकता है कुछ चीज़ें वो फेस कर रहे हैं तो वो चाहते हैं कि चीज़ें सॉर्ट आउट हों। Maybe going through a separation, जैसा कि मैंने बोला, डिवोर्स हो सकता है, या हो सकता है कोई अलग रहना चाहता हो। इफ़ यू आर मैरिड तो uh, हो सकता है कि ये चीज़ भी प्रॉब्लम आ रही हो, इन लॉज से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आ रही हो, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं for all the Leo people. लेकिन uh, मुझे ऐसा लगता है इस हफ्ते some positive changes are taking place, ठीक है, uh, क्योंकि आप एफर्ट्स पुट कर रहे हैं इस रिलेशनशिप में और आप चाहते हैं ग्रोथ, आप चाहते हैं इस रिलेशनशिप को ठीक करना, because you are kind hearted person, और आप चाहते हैं uh, कि चीज़ें सही तरीके से आगे रिलेशनशिप में बढ़ें, ठीक है। एम्प्रेस कार्ड, मुझे ऐसा लगता है कि आपके अंदर वो चीज़ है, लाइक you know बहुत ज़्यादा आप कनेक्टेड हैं to the source, to the divine, ठीक है, और आप चाहते हैं कि चीज़ें ठीक हो जाएं आप लोगों के रिलेशनशिप में। बहुत अच्छी फीलिंग्स हैं आपके मन में और ये बहुत अच्छी बात है। ऑन द अदर हैंड आपके जो ये पर्सन है, let me tell you, they are like, वो बहुत जल्दी क्विट कर देते हैं रिलेशनशिप में से, या यू यू कह लीजिए कोई समबडी इज़ वॉकिंग अवे, या हो सकता है कि कोई नाराज़ हो या बड़ी जल्दी नाराज़ हो जाते हों, ऐसी चीज़ भी मुझे दिखाई दे रही है। Moving away somebody is like, हो सकता है कोई नाराज़ हो एक्चुअली में, अगर if you are a married couple, ठीक है, तो डोंट वरी, चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। आ, हो सकता है कि ये पर्सन थोड़े से क्लोज्ड ऑफ है या कभी कभी ऐसा रिएक्ट कर देते हैं, लेकिन आ, मुझे ऐसा लगता है इस हफ्ते में भी some positive change is coming. दो चीज़ें लग रही हैं, या तो मे बी हो सकता है कि आ, कोई आ, इस जोन में से निकल के चीज़ों को लाइक सॉर्ट आउट करेगा, ठीक है।
Uh, मुझे लगता है कि आप होप नहीं छोड़ रहे हैं। You are still hopeful in the situation. इस पर्सन से ज़्यादा मुझे ऐसा लग रहा है कि आप एफर्ट पुट कर रहे हैं, आप यू आर द वन जो चीज़ों को सही तरीके से आपकी मैरिड लाइफ में लाइक पेशेंटली जिसे कहते हैं ना एफर्ट्स पुट कर रहे हैं। तो डोंट वरी, आपके पेशेंट जो आपने जो एफर्ट्स पुट किए हैं सॉरी, वो पॉजिटिव ही आगे यू नो फ्रूट्स लेके आएंगे। अब बात करते हैं आपके करियर की। Career wise it's about, मुझे ऐसा लगता है कि कोई मनी को लेके कोई इश्यूज चल रहे हैं, uh, कोई प्रॉब्लम चल रही है, you know, uh, हो सकता है पैसे की तंगी चल रही है और आप उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। आ, हो सकता है कोई बाइंग एंड सेलिंग का काम हो, ठीक है, किसी के साथ मिलके कर रहे हो, मुझे ये भी दिखाई दे रहा है। थोड़ा मनी से रिलेटेड कुछ आ रहा है, मे बी को डिपेंडेंसी इश्यूज़ या मे बी, तो इस हफ्ते मुझे ऐसा लगता है you are fighting for that thing. मुझे लग रहा है बहुत ज़्यादा इस हफ्ते you are fighting for like, although ऐसा लग रहा है कि ये सॉर्ट आउट हो जाएगा, ठीक है, यस uh, ये सॉर्ट आउट हो जाएगा। अगर आप मनी वाइज कहीं किसी चीज़ की वजह से अड़चन आ रही है, मान लीजिए आपने किसी से पैसे लाइक किसी को दिए हुए थे उधार और वो वापस नहीं मिल रहा, या मे बी कहीं इन्वेस्ट करने हैं और पैसे थोड़े पड़ रहे हैं, तो मे बी आपको हेल्प मिल जाएगी। तो उस चीज़ की तरफ से लाइक येस थोड़ा सा you have to struggle for that, ठीक है, लेकिन वो मुझे लगता है वो मिल जाएगा, हो जाएगा आपका ये काम। एंड येस मे बी कोई आपकी हेल्प करे इस चीज़ में, मदद करे, और uh, ये भी चीज़ें मुझे दिखाई दे रही हैं। Let's pull some cards. क्या गाइडेंस है, क्या मैसेज है from the divine for all the Leo people. Leo people, बहुत दिन के बाद मेरे माइंड में एक uh, गाना आया है आपके लिए स्पेशली, तो uh, मैं आपको वो सुनाना चाहूँगी। थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, ज़िंदगी फिर भी यहाँ खूबसूरत है, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है। सो, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और ये हमारा परसेप्शन है कि हम इसको कैसे रिसीव करते हैं, कैसे देखते हैं। अगर हम अपनी मन की आंखों से देखेंगे तो सब कुछ बहुत अच्छा दिखाई देगा। तो यही चीज़ मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अगर आप स्ट्रगल कर रहे हैं किसी चीज़ को लेके, डोंट वरी, हर चीज़ इट्स नॉट लाइक कुछ भी परमानेंट नहीं है, ठीक है। तो आ, मैं आपको यही बोलूँगी कि अगर कोई बर्डन है तो प्लीज़ उसे रिलीज रिलीज़ कीजिए। बी लाइक एन एम्परर, ठीक है। यू आर डूइंग ग्रेट। अपने आप पे ट्रस्ट कीजिए, अपने इंस्टिंक्ट पे, अप, अपनी गट फीलिंग पे इंटरेस्ट ट्रस्ट कीजिए। और दूसरी बात ये कि अगर आप किसी को मानते हैं, किसी गुरु को या किसी कि, किसी को भी आप मानते हैं तो उनमें विश्वास रखिए, पूरा सरेंडर कीजिए because we have the source. तो इसका क्या मतलब है? इट्स अ लाइक लाइट, ठीक है, डिवाइन लाइट। तो trust them completely. And then we have postponement. So maybe आप इस तरीके से शायद हो सकता है आप अभी आप ये सोच रहे हो, ऐसा फील कर रहे हो, सो डोंट वरी, ठीक है, चेंजेस आएंगे, पॉजिटिव चेंजेस आएंगे, लेकिन विश्वास करना है। So that's all we have for all you people. I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। uh, इसे लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड uh, अपने कमेंट्स भी शेयर कर सकते हैं। Thank you so much. मिलती हूँ next time, till then take care, bye, अपना ख्याल रखिए।